नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग 15 जुलाई 2023 के Current Affairs Analysis और Editorial Analysis में आपका स्वागत है सटर डे है, content थोड़ा कम होना चाहिए, Editorials के विल दो important है, Current Affairs लगभग साथ important है आज सारे के सारे बहुत detail में आपके साथ discuss करूँगा उसके सासा thank you very much दोस्तों, ethics के course में अपना इतना confidence दिखाने के लिए values की जो मैंने terminology डिसकस की थी, उसके बाद दो और terminology डिसकस होने वाली है एक emotional intelligence की terminology आज mentorship course में आपको मिलेगी उसके सासा tolerance की जो terminology है, ethics के अंदर GS paper 4 की इसकी भी information, इसकी भी वीडियो आज आपको मिल जाएगी PDF के साथ उसके सासा दोस्तों, ethics की answer writing की series भी जल्दी upload होना शुरू हो जाएगी मतलब ethics के question और उन questions के answers को आपको frame कैसे करना है वो answers frame करके मैं आपको दिखाऊँगा, उन answers को frame कैसे करना है thought process को कैसे synchronize करना है, कैसे एक hierarchy में चीज़ों को लिखना है ये सब detail में मैं जल्दी ही लेके आने वाला हूँ तो tolerance की और emotional intelligence की जो overall video है explaining these terminologies वो मिल जाएगी और उसके सासाथ answer writing में जल्दी आपको मिलने वाला है ये course मतलब हरशिद दिवेदी education की app मिल जाएगी उस app के अंदर आप इस course को देख सकते हैं और उसके सासद iOS पे भी ये app available है हरशिद दिवेदी education तो आप वहाँ पे भी इसको check out कर सकते है टेलिग्राम ग्रूप जरूर से join कर लिजे दोस्तों टेलिग्राम क्रूप हरशिद दिवेदी वीडियोस नाम से है टेलिग्राम पे उसमें लगबग 56,000 members है वहाँ पे भी PDF daily की basis पे अपडेट हो जाती है free of cost और apps में भी study material section में मिल जाएगी तो चलिए current affairs को शुरू करते हैं इंडिया's third lunar odc commences with perfect launch अब देखिए चंद्रियान 3 को लेके आगे आने वाले समय में article ही article भरने वाले है soft langging चलियान की 23 अगस्त को है अभी के लिए जो चंद्रियान spacecraft है वो elliptic parking orbit में entry मार चुका है तो यहाँ पर जो rocket है चंद्रियान 3 का lift off हो रहा है इसकी particular photo है यह अची फोटो है 37 space printer हरी गोटा से 14 जुलाई यानि कल यह launch हो चुका है ठीक है ना LVM3 से और उसके बाद first stage of separation भी यहाँ पर हो चुका है चुकि elliptical parking orbit में यह पूरा का पूरा overall rover lander propulsion module पहुँच चुका है ठीक है अब सबसे खास बात यह है कि 2019 में भी एक soft landing कराने की कोशिश की थी इसरों ने चंद्रियान 2 के तूरू वो fail हो चुकी है अब तक moon के surface के उपर soft landing successfully 3 countries करा चुकी है US, Russia और China अगर चंद्रियान 3 successful हो जाता है तो India वो 4th ही country होगी अगले 42 days चंद्रियान 3 के लिए बहुत important होने वाले अब कल की date मिठाईया बाटी जारी थी लोग एक दूसरे के साथ गले मिल रहे थे वो इसले थे कि launch successful था नहीं launch successful होने के बहुत chances थे यहाँ आप में main moment तब आएगा जब soft landing होगी अभी overall हमें celebrate करने जैसा कुछ भी नहीं है celebration तब actual होगा अगर 23 अगस्ट को यह चंद्रियान 3 successfully soft land कर जाता है किस पे आपका moon की surface पे चुकि 2019 में जब यह soft landing ट्राइ की गई थी तो वो hard landing हो गया था वो भार से जाके moon की surface पे लड़ गया रोवर भी तबाह हो गया लेंडर भी तबाह हो गया तो इस बार का लेंडर विक्रम और रोवर प्रग्यान पिछली बार भी यही नाम से 2019 में यह दोनों ही जा रहे हैं यह जो elliptical parking orbit है overall earth के चारो तरफ इसकी जो closest approach है earth से वो है 170 km और जो farthest approach है वो है 36,500 km अब खास बात दोस्तों यह है यह रहा earth यह रहा moon अब यह earth के चारो तरफ elliptical parking orbit में घूम रहा है यह आपका LVM3 से निकला हुआ चंद्रयान थी फिर एकदम से moon के ऊपर जो 100 km की orbit है उसमें से जटके के थूँ यह propulsion module लेके जाएगा इस lander और rover को और फिर moon के चारो तरफ घूमेंगा है 100 km के orbit में तो जो propulsion module है वो orbit में रहने वाला है और इस propulsion module के अंदर रखा हुआ है shape spectropolarimetry of habitable planetary earth shape याद रखेगा कल की date में UPSC में किसी भी GSK exam में आप से पूछा जा सकता है कि what is shape तो shape है spectropolarimetry of habitable planetary earth इसको आपने notes में incorporate कर लीजे ये propulsion module में है और ये overall जो lunar orbit है 100 km above the moon surface उसमें घूमता रहेगा और वहां से ये study करेगा spectral emissions coming from earth अब आप बोलोगे कि sir ये रहा earth ये रहा moon तो ऐसे moon के चारो तरफ अगर घूम रहा है तो कुछ समय तो ऐसा भी आएगा ना जब ये earth की अलग होगा तो नहीं भाई एक polar orbit में है most probably ये तो obviously बात है ये रहा earth ये रहा moon तो ऐसे घूम रहा होगा तो continuously ये जो shape है ना spectropolarimetry of habitable planetary earth ये लगातार earth को monitor कर पाएगा earth से आने वाले spectral emissions को study करेगा और फिर इस प्रकार के spectral emissions को पूरे universe में धूना जाएगा एक habitable planet धूनाने के लिए ठीक है भई तो ये overall news है अब let's see this news अभी तो देखिए मेरे एसाब से कोई खुशी वाली बात है नहीं खुशी वाली बात उस दिन आएगी जब successfully 23 अगस्त को overall soft landing अगर successful हो जाती है moon की surface पे that will definitely be a milestone for India बढ़ अगर फिर से वही hard landing हो जाती है 2019 जैसी तो इंडिया की फिर से मट्टी पलिद बहुत होगी बहुत बदनामी होगी आगे चलते हैं बदनामी क्या होगी इंडिया ने at least कोशिश की बढ़ हाँ लगातार अगर हमारे इस प्रकार के scientific expeditions fail होंगे तो definitely बुरा तो लगे गई अगला इंडिया फ्रांस set to co-develop engine तो भहिया defense cooperation इंडिया और फ्रांस के बीच में एक अलग level पर पहुंच रहा है वे रिसेंटली combat aircraft engine का joint development इंडिया और US के बीच में भी हुआ है जो GE Electric Company है US की वो overall engine provide करीगी LCA Mark 2 तेजस के लिए जो कि हमारा light combat aircraft है तो इंडिया फ्रांस के बीच में joint development होगा combat aircraft engine का फिर इंडियन multi-roll जो helicopters है न उनके लिए भी यहाँ पे engine develop किया जाएगा हिंदिस्त्वान aeronautics limited के दोरा under technology transfer from France तो भाई overall अगर आप देखो तो बहुत सारे defense announcements यहाँ पे हुए फिर दोनों nations इंडिया फ्रांस कोपरेट करेंगे small और advanced modular reactors पे और joint earth observation satellite को भी यहाँ पे finalize किया जाएगा तो overall अगर आप देखो तो इंडिया की DRDO और France की साफरान की बीच में यहाँ पे agreement हुआ है प्रधान मंत्री मोदी जी एक तरफ और French President Emmanuel Macron एक तरफ इन्होंने बोलाए कि support करेंगे industrial corporation को for motorization of heavy lift helicopters under IMRH program तो यह जो IMRH program है IMRH program आप उपर देख चुके हो क्या है Indian Multi-Role Helicopter program तो Indian Multi-Role Helicopter program में जो साफरान helicopter engine है आपका France का वो उसकी technology provide की जाएगी इंडिया को अब वो कितनी technology provide की जाएगी किस cost पर provide की जाएगी उसके क्या terms and conditions होंगे exact इसको लेके अभी India France की बीच में तो यह जो ventures है ना यह India France की बीच में ट्रस्ट का महल लेके आते है जिसके जलते share किया जाएगा और joint development किया जाएगा critical components का technologies का और इंडो France का जो experience है technology transfer में इसको आगे लेके जाएगा पिछले महीने अगर आप देखो तो हिंदुस्तान अरे नाटिक लिम्टोड जिनलेक्टिक ने एक M.O.E.O. sign किया था F.E. 414 इंजिन की technology को इंडिया को transfer करने गा वो technology जैसा कि मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया है light combat aircraft Tejas MK2 में इस्तमाल होगी हाला कि उसका license approval US Congress की तरफ से भी आना बाकी है बट most probably वो US Congress की तरफ से आही जाएगा ठीक रहा है तो ये सब चीजें हो रहा है Defense Corporation बहुत important point होता है France और India के बीच में Defense Corporation को आगे बढ़ाया जा रहा है ये सारी की सारी बाते Modi जी ने French President Emmanuel Macron के साथ मिल के Joint Press Statement के थ्रू अनाउंस की LAC Palace के पास ठीक है थरस्डे को जब मोदी जी पहुचने वाले थे France में तब Overall Defense Acquisition Council ने Preliminary Approval भी दे दिया था For the Procurement of 26 Rafale Marine Fighters Jets ठीक है और उसके सासर ओवर ओल जो Scorpene Class Diesel Electrical Submarine है वो भी हम Neville Group France से खरीदेंगे तो basically Neville Group France और मजगाओ डॉक्स Yard Limited Mumbai ये दोनों मिलके तीन additional Scorpene Submarines को इंडिया के अंदर डेवलप करेंगे तो टेकनलोजी ट्रांसफर भी होगा साथ साफरान ग्रूप के साथ हेलिकॉप्टर इंजिन की टेकनलोजी आएगी एक Advanced Fighter इंजिन की टेकनलोजी की ओपर भी बात्चीत यहां पर चल रही है ठीकिना और 26 एम जो हम लोग साफाल फाइटर से यह तो हम खरीदी रहे हैं ठीक है उसके आगे यहां पर क्या बताया जा रहा है फर्दर अधर डिफेंस इंडिस्ट्र पार्टनर्शिप इनिशेटिवस आरा कॉन्ट्रैक बिंग कॉन्कूड़ेट बिट्वें साफ राम हेलिकॉप्टर इंजिन एन एचे एल फॉर ट्रांसफर टेकनलोजी वार्टिंग इन कास्टिंग एंड लेकॉर एक और नेवल गुर्फ फ्रांस लीडर है ये उरोपेन नेवल डिफेंस इंडिस्ट्री में ये लोग कॉलाबरेट करेंगे इन फील अफिल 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 फिल्मेंट अफिल इंटरनाशनल लेवल फोर्स तो इंडिया के नेवल फोर्स को फुल्फिल करने के लिए भी ओवर आल साथ यहां पे कुछ MOU सायन किये हैं, एक डिफेंस इंडिस्ट्री कॉपरेशन के रोड मैप को सेटप किया जा रहा, बाड़े स्केल पर डिफेंस इंडिस्ट्री क्लाबरेशन किया जाए गा, DRDO यहां पर डियाडिया को जो टेक्निकल आफिस है ना वो सेटप किया इंडिया की जो इंबैसी है पैरिस में वहाँ पे DRDO की टीम को पर्मनेंट बेसिस पे बठाया जाएगा ताकि वो टीम आराम से फ्रांस के जो बड़े आप कहलो डिफेंस मैनुफैक्ट्रर से उनके साथ ग्राउंड लेवल पे कॉडिनेट कर सके तो इंडियन एंबैसी जो है पैरिस में वहाँ पे DRDO के आफिशल्स को बठाया जागा तो जो भी DRDO के आफिशल्स जाएंगे उनके देखे थोड़े मज़े लगने वाले हैं ठीके अब यहाँ पे बास्तिल डे परेड भी हुई और बास्तिल डे परेड में सलामी दी गई फ्रेंच प्रेजिडन बास्तिल डे की बात हुई है तो बैस्तिल डे आपको पता होना चाहिए यह फ्रेंच रेविलूशन का एक पार था ठीक है बैस्तिल डे सेलिब्रेशन होते हैं 14 जुलाई को ठीक है न और 5 मई के लगबग फ्रेंच रेविलूशन शुरू हो गया था फ्रांस के अंदर 1789 को तो 14 जुलाई को ऐसा क्या हुआ था कि बैस्तिल डे सेलिब्रेशन आज की डेट में 14 जुलाई को होते हैं तो उसका रीजन यह है दोस्तों कि 14 जुलाई 1789 को स्टार्मिंग ऑफ दा बैस्तिल बैस्तिल एक प्रिजन हुआ करता था उस प्रिजन में गरीब पिछले तपके क थर्ड एस्टेट के लोग जेल में बन थे तो जेल तोड़के उनको वहां से छुड़ा लिया गया था और उसके बाद मुवमेंट को एक डिरेक्शन मिला था ओवराल लोग सड़कों पर उतर आये थे पोनार्की के अगेंस्ट बवाल करने लगे थे पोजिशन करने लगे तो इसी बैस्टिल प्रिजन की जो स्टार्मिंग है ना इस स्टार्मिंग को एस बैस्टिल डे प्रमोट किया जाता है फ्रेंच रेवलुशन की शुरुवाती दोर का एक बहुत लैंड मार्क इवेंट है ये इसलिए बैस्टिल डे सेलिब्रेशन किये जाते हैं कहां पे आ मदरास हाई कोट रूल्स इन फेवर अफ एडी अब ये जो पर्टिकुलर न्यूज थोड़ी पॉलिटिकल है लेकिन इस पॉलिटिकल न्यूज के साथ हमारे क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको पता चलते हैं जिसे कि क्या हुआ है कि और अब पहले तो मदरास हाई कोट की बैंच बैठी और उस तू जच की बैठी ने कंफ्लिक्टिंग जजमेंट दिया ठीके न क्या था वो conflicted judgment मैं आपको समझाता हूँ जो justice जे निशा बानू है इन्होंने मेगला जो की wife है संतिल बाला जी की उनकी petition को allow किया और बोला कि minister संतिल बाला जी का जो detention है वो illegal है मतलब इनको गलत तरीके से detention में रखा गया है इनको detain नहीं किया जा सकता यहाँ पर मैं कुछ और points बता देता हूँ 1992 में एक judgment आया था Supreme Court का Two judge bench judgment था इस Two judge bench judgment में यह बोला गया था कि overall अगर किसी particular individual को remand पे भेजा गया है जेल में तो police custody के अंदर वो 15 दिन के लिए रह सकता है maximum अगर उसके बाद उसको custody में रखना है तो उसको judicial custody में रखना पड़ेगा आप police custody में उसको नहीं रख सकते हो अब आप बोलोगे सर कुछ समझ में नहीं आया देखे इस particular case का नाम था 1992 अनुपम कुलकरनी case इस particular judgment में Supreme Court उसे में क्या होता था कि देखे किसी criminal को पकड़ा पोलिस ने पुलिस ने उसको station में रखा उसके अच्चे दूलाई हो रही है उसको मारा पीटा जा रहा है कई बार मारा पीटनी चलते वो लोग मर जाते थे कई बार उनके हाथ पॉँट गए कई बार चोट लग गई कई बार बिलकुल जान पे आ गई तो ये हो गया कि बार पुलिस के अंदर अगर आप एक पर्टिकुलर क्रिमिनल की कस्टिडी दोगे तो पुलिस वाले उसको मारेंगे पीटेंगे उसके साथ बुरा वेवहार करेंगे तो ये लोग भाग के जजज के पास चले जाते हैं साथ ये हमको परिशान कर रहे हैं हमें बचाईएं तो 1992 के इस अनुपम कुलकर्णी जजज्मेंट में सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि भाईया मैकसिमम 15 दिन की ही पुलिस रिमांड हो सकती है उसके बाद अगर रिमांड होगी तो जुडिशल रिमांड अब आप बोलो के साथ रिमांड रिमांड मतलब देखिए एक जुडिशल टर्म है एक इन्वेस्टिकेटिव टर्म है रिमांड का मतलब यह होता है कि जब केस इनिशेट हुआ तो केस के इनिशेट होने के बाद ओवर और कितने दिन आपने जेल में रखा अब जेल दो तरीके की है एक तो पोलिस लॉक अप में बंदो पोलिस थाने में बंदो या CBI के किसी थाने मं बंदो या फिर ED के किसी थाने मं बंदो NIO के किसी थाने मं बंदो तो मतलब डाइरेक्ट इन्वेस्टिकेटिटिंग अथोर्टी के control के अंदर हो आप ठीक है ना जेल वो भी है लेकिन वो investigating authority control में और मालो आपको ठाक किसी जेतिहार जेल में डाल दिया ठीक है तो अगर किसी जेल में आपको डाल रहा तो जेल देखिए directly police के अंदर नहीं होती है जेल judge के अंदर होती है अगर जेल के अंदर जाके investigation करनी है police को कैदी से कुछ सवाल पूछना है तो उसको custodial interrogation की permission लेके आनी पड़ेगी judge साहब से चुकि jail judge के अंदर होती है समझ के बात को तो overall इस particular 1992 अनुपम किलकरनी case में यही बोला कि अगर case initiate हुआ है तो शुरू में जब arrest किया जाएगा किसी कैदी को या फिर किसी convict को convict तो नहीं बोलना चाहिए उस particular individual को जिसके against allegation जिसके उपर इज़नाम लगाया जा रहा है तो उसको maximum दिन 15 दिन ही police remand में रखा जा सकता है 15 दिन के बाद उसको police remand में नहीं रखा जा सकता समझगे बाद को मतलब 15 दिन तक ही वो police custody में रहेगा उसके बाद अगर आप उसको custody में रखना है तो आपको रखना पड़ेगा judicial custody में मतलब magistrate साहब बोलेंगे हाँ भाई ठीक है हम इसकी judicial custody grant कर रहे है दिन से पूछना चाले थे संतिल बाला जी की तबेद बिगड़ गी उनको कुछ प्रॉब्लम थी तो उस प्रॉब्लम के लिए वो hospital में जमा हो गया वो hospital के procedure में शुरू के 15 दिन निकल गया शुरू में उनका arrest हुआ भी था तो अब enforcement directorate बोल रहे जाके लेकिन उसके बाद जो संतिल बाला जी की वाइफ है वो पहुँच गई कोर्ट में उन्होंने जाके बोला कि सर्फ 15 दिन तो बीच चुक है अरेस्ट किये हुए ठीक है आब इनको arrest किया ही नहीं जा सकता तो यहाँ पे देखिए पहले CBI में भी ऐसे केसे जाए है CBI ने भी particular person को arrest किया 15 दिन तक उसको arrest में रख सकता था लेकिन उसकी तविध खराब हो गई तो वो hospital ने पहुँच गया तो वो hospital वाला पूरा पूरा time 15 दिन में count कर लिया गया और overall investigating authorities को custodial interrogation का मौका ही नहीं मिला समझ के बात को तो इस बात को लेके Supreme Court ने भी पहले ये बात बोली है कि भाई देखे overall investigating agency के पास भी authority है कि वो proper तरीके से matter को investigate कर सके तो उसके पास से case आप जबरदस्ती हटाना चाहो उसके सामने investigation के लिए ना जाना चाहो यह नहीं चल पाएगा यहाँ पे भी आई हो रहा है मदरास high court की जब two judge bench ने एक ने बोला कि नहीं भाई गलत हुआ है संतिल भाला जी के साथ इनका detention illegal है ED का और दूसरे ने बोला कि नहीं भाई इनका detention सही है जैसे कि Justice D. भारत चक्रवर्ती साहब थे उन्होंने बोला कि भाईया minister साब तो private hospital में रहे 10 दिन के लिए तो शुरुवात के जो 14-15 दिन का समय था उस समय पे कोई interrogation तो proper तरीके से हो नहीं पाया तो custodial interrogation की permission तो देनी पड़ेगी ED को चोकि अगर ED ने case institute किया है तो ED पूछेगी तो ही ना कि आपके crime क्या है तो जब दो judgeों ने conflicting decision दे दिये J. निशाबानू ने अलग decision दिया भारत चक्रवर्ती साहब ने अलग decision दिया तब भाईया Chief Justice of Madras High Court ने एक और court को case मतब judge को यहाँ पे involved किया यहाँ पे investigating authority के पास यह राइट है कि वो overall interrogate तो करी सकते है सेंथिल बाला जी को जब तक सेंथिल बाला जी की तवियत खराब थी तब तक हम समझ सकते हैं कि भाई उनको hospital मिलने की ज़रूत है अब चुकि उनकी तवियत सही है और शुर्य के 15 दिन का पूरा period हो नहीं पाया का स्टूडल interrogation के लिए तो technically उन्हें interrogate करना जरूरी हो जाता तो आप case फिर से overall तीन judge के सामने आएगा और इन तीन judge बताएंगे कि कि किस दिन से overall आपकी 15 दिन वाली limit चालू होगी और किस हिसाब से यहाँ पे आप overall investigation कर सकते हो पूछ सकते हो तो यह जो allegations जिन individuals के against लगाय जाते है न वो कभी-कभी legal loophole का फायदा उठाते है यहाँ पे सबसे बड़ा legal loophole क्या था कि बही सुप्रीम कोट ने 1992 के judgment में बोलाया कुलकरणी judgment में कि भाया arrest के 15 दिन तक ही maximum police remand में रखा जा सकता है लेकिन इस 15 दिन के अंदर जब कैदी की तवेत खराब हो जाए उसको hospital वगारे में admit करना पड़े तो फिर वो जो hospital के admit का time period है उसको भी 15 दिन में जोड़के आप बोलो कि नहीं भाया police custody नहीं हो सकती पारिस में सारे जहां से अच्छा की ट्यून पे तो भी यह जो strains है सारे जहां से अच्छा शांप डी एलिस फ्राइडे को 242 मेंबर की इंडिन मिलिटर कंटिजेंट फ्रांस के बैस्टिल डे परेंट में मार्च करी परहां मंती मोधी जी और फ्रेंच प्रेजिडेंट मैकरॉन साब इस पर्टिकुलर इवेंट को देख रहे थे मैकरॉन साब ने इंडिया की यहाँ भी बड़ी तारीफ की मैकरॉन साब ने बोला कि इंडिया जाइंट है आए दे है वान ओफ दो ओब Wasma ते मिलिटर कंटिंज Turkish और पार अपने बहुत पुरानी है पंजाब रेजिमेंट के ट्रूप्स ने वर्ड aan में लड़ाई की थी ठीक है ना फ़र्यमच में और अब्ढ़ाज ओटma रोड़ जब first world war में लड़े थे तो उनके soldiers को कुछ bravery के awards भी दिये गए थे world war के bloodiest battle में इंडियन soldiers जाके लड़े हैं पंजाब regiment और राजपुताना rifles के soldiers जाके लड़े हैं तो आज की डेट में पंजाब regiment और राजपुताना rifles के soldiers जाके march कर रहे हैं फ्रांस के अंदर जो बैस्टल डेपरेड हो रही है उसमें तो overall इस particular event का ना एक कह लिजे historical significance है उसके साथान यहां पे एक और news है कि प्रधान मंतरी मोदी जी को conferr किया गया highest award of France तो नाइंद मोदी जी बिकिम the first Indian Prime Minister to confer the grand cross of the legion of honor यह फ्रांस का highest civilian military honor जिस प्रकार से इंडिया के अंदर भारत रतन है वहां पे grand cross है ओके तो मोदी जी को यह honor मिला है LEC Palace में दुनिया भर के बहुत से वर्ड लीडर्स को मिल चुका है जैसे साथ अफ्रेकर प्रेजिन लेंसन स्टेड पर समझ एक तो यह अपने अप में अच्छी ख़बर है इंडिया के लिए अवरॉर फ्रांस में इंडिया को इतनी मिझेस फैन टिया मेंम प्राइब कि आगने इसफ़ी नाम है इसका नाम है डिजिटलर पर्सनल डाट प्रोटेक्शन लिड ठीकिन उन सबसे बड़ा सब्सक्राइब बताया जा रहा है वह है अमेंडमेंट औफ राइट टू इन्फॉर्मिशन एक्ट दो हजार पांच कई बार दोस्तों अगर आप आप आटिया वगरा इस्तमाल करते हो तो आप देखोगे आप किसी डिपार्टमेंट में आटिया ही मारो और वो आटिया किसी एक पर्टिकुलर इंडिविज्वाल से या गॉर्मेंट से रिलेटेड है तो बहुत बार देखोगे कि वो पर्टिकुलर डिपार्टमेंट जवाब में सेक्शन एट क्लॉस वन सब क्लॉस जे ऑफ दर टू थाउजन फाइव आर्टिया लोग को क्योट करते हो बोलेगा कि जो इन्फ़र्मेशन आपने मांगी है वो एक पर्सुनel इनफ़र्मेशन ने उसका पपलिक इंट्रेस से कोई लेना देना नहीं है तो हम आपको वो इनफ़र्मेशन प्रोवाइड नहीं करेंगे तो यह पट्रिकुलर स्.8 वन करनी पड़ेगी ठीक है तो इस section में लिखा है कि personal information cannot be disclosed under the RTI Act which has no relationship to any public activity or interest or which would cause unwarranted invasion of the privacy of the individual the larger public interest justifies the disclosure of such information तो मतलब अगर आप किसी individual की personal information भी मांग रहे हो और वो personal information public interest को justify करती है larger public interest को तो उस case में भी आपको वो information provide करनी पड़ेगी लेकिन अभी का जो data protection bill है न वो इस public interest वाले clause को थोड़ाँ nullify कर देगा थोड़ाँ meltdown कर देगा तो यह जो नया आपका public data protection bill निकल के आरा digital data digital personal data protection bill यह digital personal data protection bill overall कमजोर कर देगा section 8 clause 1 sub clause J RTI Act 2005 को चुकि यहां पे overall अगर किसी individual के बारे में कोई private information पूछी जाती है वो private information अगर public interest से भी relate करेगी तो भी overall इस digital personal data protection bill का जो essence है वो यह बोलता है कि public interest में भी private information disclose नहीं की जाएगी कई बार ऐसा होता है दोस्तों कि वो private information होती है किसी government employee के respect में तो उसक्तास में government की कोई खामी निकला है तो government अपनी accountability को कम करने के लिए यह section 8 clause 1 sub clause J में जो public interest का exception है इसको कमजोर कर रही है कुछ इस प्रकार के इल्जाम यहां पे लगाए जा रहे है ठीक है तो यह सा बाते हो रहे हैं फिर नेक्स्ट नेशनल केंपेंड फॉर पीपल्स राइट टू इन्फॉर्मेशन एंसी पी आराई यह एक मेजर प्रेशर ग्रूप है जो कि एडवेड करता है ट्रांस्पेरेंसी सिंस 1996 इसने अलाग अलाग मेंबर ओफ पार्लेमेंट को लिखा और बोला है कि सर यह जो आटियाई एक्ट 2005 के अंदर पब्लिक इंटरेस्ट का जो प्रिमाईस है ना सेक्शन 8 क्लॉस 1 सब क्लॉस जे में इसको कमजोर मत पढ़नी दीजे अगर पब्लिक इंटरेस्ट वाला फिर एडिटोरिल पर आ जाते हैं विर्चुल समिट वर्चुल साइलेंस यहाँ पर क्या हो रहा है तो भाई यह मीडिया ब्रीफिंग होई चार जुलाई को और इंडिया के जो फॉरेंस सेक्रेटरी है विने कौातरा साब उन्होंने यह बोला कि नहीं भाई शांगाई कॉ अर्गनाइजेशन को भले हमने वर्चुली हेल्ड किया है बट इस वर्चुली हेल्ड करने का मतलब यह नहीं है कि हम समिट के अब्जेक्टिव को डाइलूट करना चाहते हैं यहाँ पर अपनी प्रेजिदेंसी के समय पर इस यो की समिट को वर्चुल मोड में कंड़र्ट करवाके इंडिया ने इस यो की इंपोर्टेंस को कम कर दिया कोच इस प्रकार के इंडिया के उपर लगाएगा है इन फैक्ट मीडिया परसनस नहीं यहाँ पर बेने कारता आजी से सवाल पूछे चाइना भी यहाँ बहु क्या बता है यहाँ पर कवातर साब ने कवातर साब ने बोला है कि इंडिया एस यो को इंपोर्टेंस देता है पॉलिटिकल एकनॉमिक और जो भी कल्चरल इनिशेटिव से इंडिया के इंदर उसकी 134 मीटिंग्स और इवेंट्स एस यो की प्रेजिदेंसी के साथ का SEO के साथ कोई स्ट्रेटिक कंसीडरेशन नहीं है देखिए यह बात बिलकुल सच है कि SEO के अंदर कुछ ऐसे इनिशेटिव को जोर दिया जा रहा है जो कि एंटी इंडिया है एक सब पार्ट है चैना पाकिस्तान एकनॉमिक कोरिडोर और ओव्वेसी बात है SEO के समिट को इ इस पर्टिकुलर चैना पाकिस्तान एकनॉमिक कोरिडोर को पाकिस्तान चैना बढ़ाने की कोशिश करेंगे ठीक है नो डाउट शांगाई कोपरेशन और चैना की धाक है चैना यहाँ पे इकनॉमिकली बहुत साथा स्ट्रॉंग है और चैना ने 2020 के बाद लाइन ओफ एक् हैं वो थोड़ा मायूस जरूर हुए होंगे इंडिया टेर्रिजम और कनेक्टिविटी के रिस्पेक्ट में स्यों की इंपोर्टेंस को भी समझता है SEO का मेंबर बनके हम अफगानिस्तान के साथ बेटर तरीके से कॉर्डिनेट कर सकते हैं ताकि अफगानिस्तान की जमीन को एंटी इंडिया मेजर्स के लिए इस्तमाल ना किया जाए SCO की membership के साथ हम central Asian members जैसे की कजाकिस्तान, किर्गिस्तिस्तान, तजीकिस्तान, उस्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान इनके साथ proper तरीके से engage कर सकते हैं थूरू इरान, अब तो इरान भी member बनने वाला है SCO का तो overall जो connectivity है और overall international north-south transport corridor की जो success है वो भी बहुत हथ तक इंडिया की SCO membership के उपर depend करती है तो no doubt when it comes to terrorism and when it comes to connectivity SCO has a big and huge importance for India but at the same point of time ये भी सच है कि इंडिया कुछ हथ तक isolated feel करता है SCO के इंदर चोकि SCO के इंदर पाकिस्तान, चाइना और चाइना की बहुत हथ तक चलती है जो flagship product है, चाइना पाकिस्तान economic corridor ये बोल जाता है कि इंडिया की sovereignty को valid करता है और इसको भी कहीं न कहीं promote किया जा रहा है SCO के ambit के अंदर तो अभी सी बात है SCO की इस प्रकार की effectivity और engagement को इंडिया कमजोर करने की कोशिश करेगा और चाइना को ये बात पसंद नहीं आएगी अब belt and road initiative की जो negative consequences है इनको बारे में इंडिया दुनिया भरे में बताता रहता है बर भले ही belt and road जितना भी overall host country को नुकसान पहुचा दे अभी के लिए centralization countries, पाकिस्तान जैसी countries जो की काफी चिल्डर हो गई है इनकी shambles में हिली हुई है ये बहुत हद तक चाइना के ओपर economically dependent है और इसलिए SCO के जो बाकी members है और बहुत हद तक रशिया ये चाइना के ओपर economic dependence है इनकी इसलिए बहुत ज़दा वो pro India के favor में बोलेंगे नहीं थोड़ा शांत रहेंगे तो better ये रहेगा कि terrorism की मुद्दे से लड़ने के लिए connectivity की मुद्दे को सौट आउट करने के लिए transport logistics की मुद्दे को सौट आउट करने के लिए SCO के अंदर हम अपनी बेर minimum presence तो देखिये रखें इस बार जो SCO का declaration आया था उसमें इंडिया पाकिस्तान चाइना तीनों ने यूक्रेन की बात नहीं की यूक्रेन वार की लेकिन रशिया ने यूक्रेन वार की भरबर के बात की रशियन लीडर्शिप ने SCO की बाभी member countries का thank you भी बोला कि ठीक है भाई रशिया यूक्रेन वार को लेकि आप रशिया के अगेंस बहुत ज़ादा कुछ नहीं बोले है रशिया बार बार यूक्रेन वार को western propaganda की तरह दिखाने की कोशिश करता है तो basically यह जो virtual summit हुई इससे एक चीज़ होगी कि मोदी जी ना पाकिस्तान के शहजवास शरीफ से मिले ना ही जी जिजिंक मिंग के साथ मिले तो overall author का यह बोलना है कि अगर SCO के embed के अंदर India proper तरीके से engage नहीं करता है तो Eurasia के region में Europe और Asia का जो confluence वाला region है इस particular region में हो सकता है कि चाइना इंडिया की importance को थोड़ा कम करने में successful हो जाए तो यह बात यहाँ पर बताई जारी है ठीक है मैं अगले article चल लेते भाई यह article है आपका European Parliament Resolution Misdiagnosis the Moneypore Issue भाई interconnected word है आज का दुनिया का कई बार क्या होता है कि US के अंदर problems होती जैसे Capital Hill पे attack हो गया था US के अंदर overall जो black citizens है उनके ओपर US की police attack कर देती है racial attacks होते हैं तो इस बात को लेके इंडिया में एक चिंता की बात होती है इंडिया में लोग बात चीत करते हैं कि western countries में गलत हो राज तो चीज़ें सही होनी चाहिए तो अगर western countries और European Union की Parliament इंडिया के अंदर होने वाले मनीपूर violence के उपर उंगली उठा रहे हैं तो इंडिया को यहाँ पे responsible जवाब देना चाहिए यह नहीं बोलना चाहिए कि यह colonial mindset को डिस्प्ले कर रहे है चुकि जब ऑस्ट्रेलिया में हिंदू टेंपल्स के ओपर अठाक होता है जब US में anti-immigrant violence होता है तो उस समय पे इंडिया definitely concerned हो जाता है तो आज की date मनीपूर में गड़बड हो रही है तो European Union की Parliament अगर concerned हो रही है तो इंडिया को इतना घबराने की या चीजों को रिजिस्ट करने की ज़रूरत नहीं एक तो यह बात बोली जारी है दूसरा European Parliament की गलती को यहाँ पे point out कर रहा है author author बोल रहा है कि European Parliament के बहुत सारे members इस particular issue को minority subjugation के साथ जोड़ रहे है क्या हुआ है कि इस मनीपूर वाले violence में बहुत सारे Christian churches को destroy किया गया Christian community को नुकसान पहुँचा बात यह है कि जो नागा community उसमें बहुत सारे लोग Christianity को adopt कर चुके लेकिन यह Christianity versus Hinduism वाला मुद्दा ही नहीं है जैसा मुद्दा यहाँ पर European Union Parliament के कुछ members देखाने कोशिश कर रहे है यहाँ तो हुआ यह को मीती community जो कि वैली में रहती है और हिल community के cookies वो लोग इनके बीच में काम नहीं बन पाया, सेट नहीं बेट पाया और इनके जो militant elements थे वो आपस में लड़ने लग गए उसके बाद पूरा का पूरा रायता फैल गया और Supreme Court के Chief Justice D.Y.C. अचन्दचुर साब ने point out भी किया था कि इस particular issue की शुरुआत हुई मनीपुर हाई कोड की single judge bench के इस decision से की मीती community को schedule tribe को member बना लो तो कुल मिला के यहाँ पे जो origin है इस problem का वो origin कुछ अलग है यहाँ पे tribal identities के basis पे लड़ाई हो रही है और इन tribal identities को जो present ruling party है मनीपुर की वो synchronize नहीं कर पा रही है तो यह European Union Parliament के members बोल रहे हैं न कि यह Hindu versus Christianity का मुद्धा है religious minorities को subjugate किया जा रहा है यह बहुती बकवास type की कर रहा है European Union Parliament वाले अगर वो सच में इस particular मुद्धे को criticize करना चाहते हैं और इन tribes के cultural differences के चलते हैं और overall इनके internal ethnic tensions के चलते हैं सारा बवाल हुआ है इसमें Christianity का Hinduism का Islam का कोई लेना देना नहीं है और कुछ हट तक अगर responsible है तो ruling party है ground level पर state government की वह यहाँ पर responsible है तो जो यह resolution है यह misconstru करता है situation को और इसको religious discord का reason दिखाने की कोशिश कर रहा है यह एक wrong diagnosis है यहाँ पे सही चीज़ों को point out करने की जरूरत है तो lecture यहाँ पर खतम होता है दोस्तों I hope आपको मज़ा आया हो आज के lecture में अपने view point नीचे comment box में दे के जरूर जाएगा telegram group जरूर से join कर लीजेगा दोस्तों वहाँ पर आपको updates मिलती रहती है और overall यह जो मेरा mentorship course है इसको आप join कर सकते हैं definitely इसमें आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा have a great day friends good bye